नमस्कार, मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. आज आपके सामने बहुजन समाज पार्टी की सबसे बड़ी खबर जो आज बहन मायावती जी लखनऊ से लाइव दिखाया, वो जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रही थी, समीक्षा भी कर रही थी, उसके बारे में बताऊंगा। आजाद समाज पार्टी के मुखिया चंद्रशेखर आजाद आज जबलपुर में हैं, ओबीसी की रैली, आरक्षण बचाओ रैली में भाग ले रहे हैं। और उत्तर प्रदेश में सात दिनों में सात मर्डर, यानी जिला तो संभलता नहीं, पूरे राज्य क्यों संभाले बैठे हैं योगी आदित्यनाथ जी, ऐसा आरोप लगाया है अखिलेश यादव जी ने। मैं इन तमाम बिंदुओं को आज हाईलाइट करूंगा और बताऊंगा कि बहन मायावती जी ने क्या कहा, किसके लिए कहा, क्या करने वाली है। और उधर आजाद समाज पार्टी आज मध्य प्रदेश में बड़ी रैली का हिस्सा बन चुकी है, बहुत बड़ा आंदोलन है। और अखिलेश यादव जी विजय रथ यात्रा पे निकले हुए हैं और जगह जगह रैलियां कर रहे हैं, सरकार की कमियों को गिना रहे हैं कि वर्तमान सरकार हर मोर्चे पर फेल है, ऐसा कहना है अखिलेश यादव जी का। वो बता रहे हैं कि सपा ही जन कल्याण कर सकती है यूपी में, भाजपा के बस की नहीं है। जबकि बहन मायावती जी ने लाइव जो चली प्रेस विज्ञप्ति जो दिया और जो उन्होंने समीक्षा की बूथ स्तर से लेकर अपने कार्यकर्ताओं का, तो उन्होंने कहा कि पिछले दिनों हमने ब्राह्मण समाज के लिए बोला था, आज मैं ओबीसी, अल्पसंख्यक, उसमें खास करके मुस्लिम समाज और जाट समाज के लिए आज मैं अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हूं, बता रही हूं कि इनके साथ कितना जुल्म होता है। बहन मायावती जी ने प्रेस विज्ञप्ति में जो बताया, काफी सोचने वाली बात है। उन्होंने ये कहा कि विश्वनाथ प्रताप सिंह की जब सरकार थी तो बसपा ने दबाव बनाकर हमारे ओबीसी भाइयों के लिए मंडल कमीशन लागू करवाया था, ताकि जितना भी पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग है उनको दलित भाइयों की तरह, एससी एसटी की तरह उन्हें भी आरक्षण का लाभ मिल सके और वह भी समाज की मुख्य धारा में आ सके। आज हम इनके हर मुद्दे को उठाते हैं और उठाते रहेंगे। इनकी जो भी विकास है उसके लिए बसपा हर वक्त प्रयास करेगी कि पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग आगे आए। बहन मायावती जी ने कहा कि आजकल जो यूपी में अत्याचार होता है, जो पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग की महिलाएं खेतों में काम करने जाती है, उसके साथ अत्याचार होता है। जगह जगह आजमगढ़ में जो है दलित दंपति की गला घोंटकर हत्या कर दी गई। ये एक आज की ताजा खबर है। तो दलित और महादलित जो भी हैं, यानी एससी वर्ग उत्तर प्रदेश में सुरक्षित नहीं है। ये ग्रामीण महिलाएं खेतों में जाती है, काम करती है, इनके साथ अत्याचार होता है। उन्होंने ये भी बताया कि जो हमारे अल्पसंख्यक भाई हैं, इनको डराकर तरह तरह की कानून लाकर इन्हें भयभीत किया जाता है। कुल मिलाकर टारगेट यह था कि हम एनआरसी और सीएए के खिलाफ है, इस तरह के कानून सरकार ना लाए, ना थोपे किसी तरह से और किसी भी जनता को भयभीत ना करे। जाट समाज को उन्होंने इसलिए संबोधित कर रही थी कि किसान से जुड़े जो मसले हैं उनको वर्तमान सरकार ठीक करे और इनके ऊपर अननेसेसरी कोई कानून ना ला दे, क्योंकि किसान परेशान हैं, बदहाल हैं। बहन मायावती जी के कार्यकाल में गन्ने के रेट बढ़ाए गए थे, परंतु पिछले पाँच सालों में मात्र पाँच रुपये बढ़ाए गए हैं। तो किसानों की समस्या को लेकर समय समय पर बहन जी केंद्र सरकार से अपील करती रही हैं, मांग करती रही हैं। उन्होंने अपने सारे कार्य जो विपक्ष में उन्होंने किया है, लोगों के लिए आवाज़ उठाई है और ओबीसी अल्पसंख्यक यानी मुस्लिम भाई और जाट समाज के साथ बहन मायावती जी खड़ी हैं, उनकी मांगों के साथ खड़ी हैं, ये उन्होंने बताने की पूरी कोशिश की अपनी प्रेस विज्ञप्ति में। और प्रेस वार्ता में उन्होंने ये कह दिया, एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि जब आप ब्राह्मण समाज के बारे में पूछ रहे हैं तो ये हमने जवाब पिछले बैठक में दे दिया था आप लोगों को। आज हम खास करके ओबीसी अल्पसंख्यक यानी मुस्लिम भाई और जाट भाई के लिए बैठे हैं, उनके मुद्दों को हम उठा रहे हैं और सबके सब परेशान हैं। कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम जी ने कहा कि अगर कानून अच्छा था तो वापस क्यों लिया और अगर बुरा था तो पार्लियामेंट से पास क्यों किया। उन्होंने तंज कसते हुए कहा। और रही बात ये कि जो कांग्रेस के नेता हैं शशि थरूर जी, उन्होंने एक ट्वीट किया, बड़ी ग्लैमरस ट्वीट, और उन्होंने कहा कि कौन लोग कहते हैं कि लोकसभा रमणीक स्थल नहीं है, जरा ये भी देख लीजिए। यानी जो भी सुंदर सुंदर लोकसभा सदस्य हैं, महिला सदस्य, उनकी वो फोटो शेयर किए थे। कहने का तात्पर्य यह है कि हमारा लोकतंत्र और हमारा नेता क्या-क्या चीज़ देखते हैं, किस-किस चीज़ के ऊपर कमेंट्स करते हैं, ये आप भली भांति परिचित हैं। आप बने रहिए Bihari Sultan चैनल पर। हम फिर मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।